सब्सकारब करें अपने youtube चैनल लेर्णिमॉट मेडिसिन को और बैल आइकन दबायें लेटेसस्ट नौटिफिक्शन पाने के लिए सबसे पहले हम वीडियो में जान लेते हैं एल्ब्यूमीन एक परका का प्रोटीन है जो हमारे सरीर में । ब्लड का वोल्यूम है इनको मेंटेन करने के लिए हर्मोन विटामिन तता एंजाइम को ब्लड में परकार करने के लिए हल्प करता है जब भी हमारे सरीर में albumin की कमी हो जाती है जिस तरह जैसे कि किसी व्यक्ति को liver disease हो जाए kidney disease हो जाए या किसी वरकार की emergency condition हो जाए तो उस इस्तिति में डॉक्टर albumin हमें external source से देते हैं जिसमें से एक है albumin injection को जब भी आप मेडिकल इस्टों पर खेदने जाएंगा थे human albumin injection के नाम से मिल जाएगा साथ यह कुछ अन्य नामों से मिलता है जिसे हम इसकी brand name कहते हैं जैसे popular brand name, L.U.Dec, L.U.Rail, L.U.Make injection और भी इसकी popular brand है जो available आपको मिल जाएगी और इसकी कुछ limited company है जो इसकी brand बनाती है आपको जो easily मिले जो सस्ता मिले उस आप खाई सकते हैं इस injection के strength की बात करते हैं तो यह तीन अलग-अलग strength में बनाए जाता है 5%, 20% तदा 25% और जो इसकी packaging होती वह भी अलग-अलग है 10 ml, 50 ml और 100 ml और इसमें सबसे ज्यादा जो excellent में injection है वह 20% 100 ml का होता है अगर इसके price की बात करें तो 20% 100 ml का injection है वह लगबक 5000-6000 में मिलजाता है साथ ही 50 ml का injection है वह आपको 600-1100 में और 10 ml का injection है और 135 रुपे चलेंग अगर 300 में तो इसे ठंडी जगा में रखना चाहिए इसी कारण से इसे फ्रीज में दो डिग्री से लगा कर आठ डिग्री के बीच में रखा जाता है लेकिन इस समय विश्य तोर से ध्यान रखे इसको डीप फ्रीज में नहीं रखे वापे जमने से बचा है अगर यह इंजेक्शन जम ज होते हैं पहन वह ज्यादा पून वा अगया हो या किशी परगार की ट्रॉमेटिक स्टेज हो उसके उसका पून मेजर Buddy हो तब उसम्मेस खून बाव हो किसी को किडनी का डाईलेसिस हो रहा हो खून की कमी व्यक्त्ति का सईरलिम आगयी हो या कई पैसेंट है liquid वो इलेक्ट्रिक सोक लगा हो या बर्न हो गया हो तो इन सभी इस्तति में भी खोन का जो वोल्यूम है वो कम हो जाता है तो उस समय जो अल्बूमीन इंजेक्शन है डॉक्टर द्वारा दिया जाता है साथ ही कोई पैसेंट है जिसका लिवर फेलियूर हो गया हो जिस करण से वो अल्बूमीन का सेक्रिशन नहीं कर पा रहा हो हमारे सरी में अल्बूमीन की कमी हो गई हो किसी को नेफ्रोटिक सिंड्रोम नाम की बीमारी हो गई जो एक परकार की बीमारी है जिसमें किट्नी हमारे सरी में से प्रोटिन यूरिन द्वारा पास करता रहता है जिससे हमार कि किसी करनी हो तो उस सर्जरी के पहले विक्ति के खुन को पतला करने के लिए बीचटर दोड़ द्वारा दिया जाता है। दोस्तों यहाँ पे ज़्यादा चैनल सार कि नी मेर्मेश का प्रियोग ले। अब जान लेते हैं अल्ब्यूमेनी इंजेक्शन के क्या क्या साइड इफेक्ट होते हैं यदि किसी व्यक्ति को होते हैं जो most common side effect इसके है उसमें मरीज को कान, नाक तता चेहरे पे गरम महसूस हो सकता है इसके इसके हैं, बुखार आना, बुखार के साथ सरदी लगना, नोज या वोमेटिंग रहना, साती व्यक्ति का जो blood pressure है उसमें कमी हो जाना ये कुछ इसके side effect देखे गए, या इसके लाइब दूसे unwanted effect आपको मिले, तो तुरंती injection लगाना बंद कर अपने डॉक्टर को एक बार सुचित करें जिससे कि या तो dose adjustment आपको की जा सके, या कोई दूसा treatment दे के आपको उस problem से निजा दी जा सके अब video class में जान लेते हैं, albumin injection की क्या dose रेती है, क्या route of administration होता है और किस तरह सिसको लगाया जाता है, तो इस injection का प्रियोग सीर फोर सिफ, IV, intravenous route के दारा ही किया जाता है और इस injection को जब भी मरीज को emergency condition में लगाया जाता है, तो उस समय 200 ml से लगा कर 300 ml तक patient को लगाया जाता है जब सुरुवाती first dose लगती है, तो जो पहला injection है 100 ml का, उसे बहुत ही fast push किया जाता है लेकिन जो दूसरा और तीसरा injection रहेगा उसको इस तरह से लगाना होता है कि 30 मिनट से लगा कर 45 मिनट एक injection 100 ml को खत्म करने में टाइम लगे और साथ ही इसके साथ दूसरे जो fluid है आवस्टता होने पर उन्हें भी लगाया जासा है जैसे कि D5, DNS, RL ये भी इसके साथ चलते रहते हैं और दोस्तों जो मैंने यह तरीका बताया है जरूर ही नहीं इसको दूक्टर फोलो करें उस condition में जो आवस्टता होती है जो लोज की आवस्टता होती है उसके according ही डोक्टर डिसाइड करते हैं जिससे प्रेसेड की जान बच सके और दोस्तों यह injection सिर्फ और सिफ होस्पिटल यूज के लिए है इस injection का परियोग सिर्फ डोक्टर के सलहा पे और डोक्टर की देखरेक में करना होता है मुझे आप द्वारा कमेंट मिला कि इसके डिटेल बते हैं सर तो आपकी जानकारी के लिए में इसके पूली डिटेल बता रहा हूं इससे आप गर पे परियोग नहीं करें तो दोस्तों एक complete detail थी albumin injection के पारे में जिसम human albumin injection तता human albumin infusion भी कहते हैं उम्मीद करता हूं सभी doubts आपके clear होएंग और जादा जादा जानकारी आपको मिली होगी और वीडियो आपको पसंद आया होगा झाली आपको